Hello my dear students, so first of all तो आप सभी कैसे हैं? ठंड बहुत ज़ोर से है और सबको इस ठंड में और इस न्यू ईयर में एक धमाका मिला है कि exam is round the corner. February में या जून में जो भी पेपर आपने अटेम्प्ट करना है और हमारे पास बहुत ही कम टाइम है। सो, uh, कि कैसे रिवाइज करें, क्या करें, कैसे करें, वो सबके दिमाग में होगा। सो फर्स्ट ऑफ ऑल एक चीज़ जो मैं हमेशा कह, कहना चाहती हूँ और मैं कहती हूँ और मैंने जो अपनी लाइफ में भी फॉलो किया है, दैट कि लाइफ में ना डिसिप्लिन होना बहुत ज़रूरी है, जिसको हम बोलते हैं कंसिस्टेंसी, है ना। मोटिवेशन जो भी आपको मिलता है, आप लेते हैं, सुनते हैं ना, उससे हम दो तीन चार दिन काम कर सकते हैं, पर उसके बाद फिर वापस लाइफ नॉर्मल हो जाती है ना। फिर आपको वापस ऐसा लगता है कि कुछ मोटिवेशन होना चाहिए, कुछ हो, तो मोटिवेशन से जिंदगी थोड़े टाइम के लिए चलती है। पर अगर आप डिसिप्लिन्ड हैं, मतलब अगर आप अपनी चीज़ों के लेके को लेकर बहुत ही सीरियस और कंसिस्टेंट है, तो आप बहुत लंबे टाइम तक टिके रहेंगे और बहुत लंबे टाइम तक आप कोशिश करेंगे। तो कंसिस्टेंट का, कंसिस्टेंसी का मतलब यह है कि पढ़ाई करते रहें, है ना, चाहे वो तीन घंटे करें या चार घंटे, पढ़ाई नहीं छोड़नी है। And when it comes over the preparation कैसे करनी है आपके पास में, अगर आप फेब्रवरी वाला पेपर दे रहे हो, पचास दिन है, पैंतालीस दिन है, तो सबसे पहले मुझे ऐसा लगता है जो आप पहले पढ़ चुके हो, जो आप, क्योंकि एग्जाम अभी गया है, उसको जल्दी से रिवाइज कर लीजिए जो भी आप पढ़ चुके हैं, है ना, क्योंकि आप फर्स्ट ऑफ ऑल जब तक रिवाइज नहीं करोगे तो कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आएगी, तो रिविजन is must. तो सबसे पहले जो जो यूनिट में बहुत ज़्यादा क्लियर हो उन सबको रिवाइज कर लीजिए और उसके बाद जो टाइम बचता है उस टाइम में उन यूनिट्स को उठाइए जिसमें आपने पहले भी प्रॉब्लम थी और जिसके क्वेश्चन आप पहले भी नहीं कर पाए थे, है ना। तो उस टाइम में आप उनको यूनिट्स को करने की, कवर करने की कोशिश करें जो आप पहले नहीं कर पाए ढंग से, है ना। तो पहले उनको पक्का कर ले जो ऑलरेडी पढ़ा हुआ है आपने, और उसके बाद फिर आप उनको पढ़े जो कि आपने, आपको लगता है तकलीफ देते हैं, आपको दुख ज्यादा देते हैं, उनको रिवाइज करें। एक सिस्टमैटिक स्ट्रक्चर तरीके से पढ़ाई करोगे तो I hope आप जरूर क्लियर कर पाओगे, ठीक है। पर be consistent about the studies. चार दिन पढ़ लिया, पांच दिन छोड़ दिया, ऐसे काम नहीं चलता है। You should be very clear, ठीक है। तो मोटिवेशन ठीक है, पर बी कंसिस्टेंट, क्योंकि वो एक दिशा दिखाता है आपको कि हाँ मुझे ये करना है, okay. And the most important thing कि अपना ना टाइम आप मैनेज आपको खुद करना है, है ना। आपकी लाइफ में क्या-क्या चीजें हैं, क्या-क्या, आ, काम है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, वो एक इंडिविजुअल को ही पता होती है। तो अपना ल-, आ, time table, अपना मैनेजमेंट टाइम का आपको खुद सेट करना है, आपको कैसे पढ़ना है, है ना। और पेपर वन को भी उतनी ही वेटेज देनी है जितनी आप पेपर टू को देते हैं, है ना। तो ऐसा नहीं पेपर वन छोड़ दिया, तो मुझे ऐसा लगता है सुबह उठ के अगर आप पेपर वन करेंगे घंटा दो घंटा, तो वो फ्रेश माइंड में you can do better with the first paper, क्योंकि उसमें थोड़ा सा लॉजिकल रीजनिंग, मैथ्स और ये सब आ जाती है, so you can go for that. और उसके बाद आपके पास जो दिन बचता है उसमें आप, अ, डिवाइड कर सकते हैं कि सुबह मैंने दो तीन घंटे पेपर वन पढ़ लिया, दिन में दो घंटे आप अपना पेपर पढ़ लो, सब्जेक्ट वाला पेपर, शाम को आप अपना सब्जेक्ट वाला पेपर पढ़ लो, रात को अपना सब्जेक्ट वाला पेपर पढ़ लो।
तो इस तरीके से आप एक सिस्टम बना के पढ़ सकते हो, है ना। बहुत ही हैफाजार्ड तरीके से ना पढ़ें कि कभी ये पढ़ लिया कभी वो पढ़ लिया, ऐसे ना पढ़ें, ठीक है। तरीके से पढ़ें सो दैट आपको समझ में आए कि आपकी लाइन ऑफ प्रिपरेशन जो है वो सही दिशा में जा रही है ना। कुछ भी ना उठा के पढ़ने लगे, एक सिस्टम तरीके से, सिस्टमैटिक तरीके से पढ़े। तो पहले ये डिसाइड कर लो कि पेपर वन तो सुबह पढ़ना ही है और रिविजन करना है मुझे अपने सब्जेक्ट का जो मैं पढ़ चुकी हूँ या चुका हूँ पहले से ही, जो मुझे आता है। उसके बाद फटाफट से रिविजन हो जाएगा आपका जितनी भी यूनिट है, क्योंकि आप उसमें पहले से ही माहिर हैं, है ना। और उसके साथ साथ पीवाईक्यूज करते रहिए या मॉक टेस्ट करते रहिए, और फिर जब टाइम बचेगा अच्छा खासा, उसमें हमें वो यूनिट सुधारनी है जिसमें हमारी हमारा जिसे बोलते हैं वीक सेक्शन जो है हमारा। तो इस तरीके से आप एक टाइम की सिचुए एक टाइमलाइन बनाकर प्रिपरेशन करेंगे तो मुझे लगता है आप जरूर सफलता को पाएंगे, ठीक है। सो बी कंसिस्टेंट, ओके। Studies में uh, करते रहिए, लगातार करते रहिए जितना भी आपको करना है, ठीक है। छोड़िए नहीं बीच में, क्योंकि आपको भी पता है कॉकरोच और सॉरी आपका जो जो टॉर्टोइज और आपके जो खरगोश की जो कहानी थी उसमें खरगोश क्या है, बहुत तेज भागता है और एंड में आके रुक जाता है ना, मतलब वो कंसिस्टेंट नहीं था, बहुत तेज भागता है पर लगातार नहीं चलता। और जब वहीं आपका जो कछुआ है वो लगातार चलता है और अनटिल और अनलेस वो क्या होता है, सक्सेस को पा ही लेता है। तो वो कछुए से आपको इंस्पिरेशन लेके चलते रहना है, इसका मतलब पढ़ते रहें, छोड़े ना। जिस तरीके सांस ले रहे हैं, खाना खा रहे हैं, उस तरीके से पढ़ाई को भी शामिल करें कि रोज पढ़ना है, छोड़नी नहीं है। जिस दिन छोड़ोगे उस दिन ऐसा लगे हाय कुछ तो रह गया मेरे जीवन में। तो पढ़ाई करें, कंसिस्टेंट होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। So I hope you will understand this and do your study well and be consistent about your studies. Thank you so much my dear student and all the very best.